नमस्कार दोस्तों, indiankisan चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त महेश चौधरी। आज की हमारी नई विजिट है लो डेयरी फार्म। जो लो डेयरी फार्म पे 100 से प्लस पशु है, तो हम उनसे पूरी जानकारी लेंगे, क्योंकि उन्होंने एकदम ही सौ नहीं खरीद लिए, काफ़ी छोटे से बड़ा किया है फार्म, तो बहुत ही अच्छी तरीके से मेनेजमेंट से फार्म चला रहे हैं। तो हम उनसे पूरी जानकारी लेंगे कि कहाँ से लेके यहाँ तक पहुँचे तो क्या-क्या दिक्कतें आई और मतलब किस तरीके से यहाँ तक पहुँचे दोस्तों। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करना दोस्तों, और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पूरा एड्रेस बता दीजिए ताकि हमारे व्यूअर्स जान सके।
हमारा एड्रेस, फार्म का पूरा एड्रेस है लो डेयरी फार्म हाउस, जो गांव सागरोसना, तालुका पालनपुर, जिला बनासकांठा है, नॉर्थ गुजरात में।
तो ये फार्म लो डेयरी फार्म करके है सर का।
हाँ, वो अभी गूगल पे सर्च करोगे तो भी आपको एड्रेस मिल जाएगा लो डेयरी फार्म का।
तो सर ने गूगल पे भी डाला हुआ है अपना फार्म का पता, तो आप अगर कोई उनसे मिलना चाहे तो वो आप मिल सकते हैं। तो सर आप ये फार्म कितने साल से चला रहे हैं?
ये फार्म तो हम यही सच बोले तो पूरा अपने बाप दादा से चल रहे हैं और पंद्रह बीस सालों से हमने थोड़ा इसको प्रोग्रेस किया ज़्यादा। पहले क्या पशुपालन पुरानी पीढ़ी से चलता आ रहा था, लेकिन हमने उसके अंदर थोड़ी नई टेक्नोलॉजी लाई और लोकल हमारे आजू बाजू गांव बगल में से थोड़ी सी गाय भैंसें खरीदी और इसके ब्रीडिंग करके ये जो आप देख रहे हैं वो सब घर की औलाद हुई है, थोड़ी घनी मार्केट में लाई हुई है और इसको ऐसे जब बछड़ा बड़ा करके उनको हाँ।
तो सर आप बता रहे हैं कि मतलब आपने 20 साल से आपने काम लिया है और आपने ब्रीडिंग करके यहाँ तक आए हैं।
हाँ, बीस साल से ब्रीडिंग करके यहाँ से
वैसे आप कोई मतलब खरीद के ज़्यादा गाय लाए नहीं हैं?
नहीं, थोड़ी घनी मार्केट में से खरीद के लाए हैं और ज़्यादा सत्तर पचहत्तर परसेंट ये घर की है।
तो सर की बहुत ही बढ़िया बात है कि सर काफ़ी सौ के प्लस पशु होने के बावजूद मतलब कोई गाय उन्होंने परचेज मतलब पचहत्तर प्रतिशत कहते हैं तो सौ में से पंद्रह बीस खरीद के लाते हैं, लाए हैं सर। तो सर आपको खरीद के लाए हैं और आपके जो घर की है उसमें आपको क्या डिफरेंट आ रहा है? क्योंकि हमारे यहाँ तैयार करते हैं हम, वो हमें बचपन से जानते हैं और उसको अच्छी तरह के खिला के मतलब तैयार करते हैं, तो आप उसके बारे में क्या कहेंगे?
पहले तो मैं बताना चाहेंगे क्योंकि जो घर पे तैयार की हुई जो बछड़ी है वो अपने लाड़ प्यार में तैयार की हुई, तो उसका पूरी इसकी माँ का डिटेल दूध का सब वगैरह हमारे पास रिकॉर्ड होता है। और मार्केट में से लाई हुई तो उसका तो पहले रिकॉर्ड हमारे पास होता नहीं है। और फिर उसको वैक्सीन वगैरह किया है नहीं किया है वो मालूम नहीं पड़ता है।
मतलब नई नई आती है तो हमारे मतलब बाड़े में भी अगर किसी को कोई दिक्कत हो तो हो सकती है ज़्यादा से ज़्यादा।
हाँ। दो हाँ हो सकती है। और जो घर पे तैयार की हुई तो उसका पूरा हम ध्यान रखते हैं।
तो
जो भी हम आपको दिखाएंगे हमारे पास है।
तो सर का पूरी मतलब फार्म का हम जानकारी लेंगे उनके। तो सर आप जो मतलब घर पे तैयार करते हैं तो आपको क्यों लानी पड़ती है बाहर से? क्योंकि आप तो अभी तो आपका बहुत बड़ा मतलब फार्म हो चुका है, आप सौ पशु के बता रहे हैं, तो फिर भी आप क्यों लाते हैं बाहर से?
बाहर से अभी तो दो तीन साल से नहीं लाई, पहले लाई हुई थी।
पहले जब शुरुआत की थी
हाँ जब शुरुआत की थी चार पाँच पाँच साल पहले लाई थी, अभी तो नहीं लाई है।
तो सर आ, आ, आपके पास आपके जो घर की गाय है उसमें से आपने ब्रीडिंग करके तैयार की है, वो सबसे ज़्यादा मतलब गाय कितनी अभी दूध दे रही है आपके पास, जो आपको हाईएस्ट मिलकर जिसे हम बोल सकते हैं,
अभी हाँ पूरे पूरे दिन का ट्वेंटी लीटर प्लस, बीस लीटर बीस लीटर से प्लस दे रही है।
बीस लीटर से प्लस दे रही है। और सर ये आप जो एआई करवाते हैं वो किसके पास और कौन सी कंपनी के वगैरह कौन से बुल यूज़ करते हैं आप?
ई आई में तो हमारे banasdairy का जो डोज आता है इससे ई आई कराते हैं, हमारे गांव का ई आई कर्मचारी है।
तो जब मतलब आप कोई बाहर का यूज़ नहीं करते, banasdairy आपको जो देती है, तो banasdairy के भी अच्छे बुल आते हैं।
हाँ banasdairy देती है।
आपको मैं नज़दीक से भी दिखाऊंगा दोस्तों, तो आप देख सकते हैं काफ़ी अभी दोपहर का टाइम है तो गाय आराम करती हुई, तो हम ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहेंगे उनको।
हाँ।
तो सर हम मेन बात पे आएंगे कि आपके पास सौ जो पशु हैं, आप अकेली गाय हैं या बफेलो भी रखते हैं भैंस?
हाँ भैंस है ना, भैंस है हमारी लोकल जो देसी गाय है जो कांकरेज गाय बोलते हैं वो भी है।
तो आपके पास कितनी गायें हैं और कितनी भैंसें हैं?
मेरे पास twenty five percent twenty five buffalo है और फिफ्टी फाइव एच एफ गाय है, चार देसी कांकरेज गाय है और बाद की सब बछड़ियाँ है, पाड़ा पाड़ी वगैरह।
बछड़ियाँ हैं।
हम्म,
तो काफ़ी आप बछड़ियाँ तैयार करते हैं, इसीलिए ज़्यादा ही बछड़ियाँ हैं।
हाँ हम्म,
तो सर के पास, और सर आप बफेलो जो रखते हैं वो तो आपके लोकल मतलब मेहसाणी ही होगी या बाहर से भी?
हाँ बाहर से लाई हुई है ना।
कौन सी नस्ल की है भैंसे में आपके पास?
मेहसाणी है, बनी है, मुरा है, जाफराबादी है, सभी एक एक दो एक दो नस्ल लाई हुई है।
तो सभी मतलब तो आप जो आपका दूध कहाँ मतलब आप दे, दे रहे हैं?
अभी हमारा दूध banasdairy में ही जा रहा है।
तो banasdairy में सभी दूध जा रहा है।
हाँ पूरे के पूरा फुल।
तो आपको banasdairy में क्या रेट मिलता है? और आप गाय और भैंसे आपके पास दोनों हैं, तो दोनों का अलग-अलग आप देते हैं डेयरी को या सब मिक्स करते करके देते हैं?
नहीं दोनों का अलग अलग देते हैं, भैंस का दूध भी अलग, गाय का भी दूध अलग है।
तो आप तो इसमें आपको भाव भी अलग-अलग आ रहा होगा कि तो अभी आपके गायों का दूध का कितना मतलब भाव और किस आधार के फैट पे मिल रहा है?
हाँ।
तो क्या
फैट पे भाव मिल रहा है तो अभी गाय का दूध है पर लीटर twenty eight twenty nine हाँ पर लीटर जाता है।
मतलब फैट के हिसाब से जाता है तो कितनी फैट आती है तो मतलब ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन तक आप पहुँच जाते हैं।
हाँ तो चार तीन नौ चार चार एक।
तो मतलब चार के अगल बगल में रहता है तो तो सर का बहुत ही अच्छा फैट भी क्योंकि इतने काफ़ी पशु और सर आपके बफेलो का कितना फैट आ जाता है और कितना मिल्क?
अब आस पास हाँ। बफेलो का सात पाँच सात सात हाँ सा, सा, साढ़े सात के बगल में।
मतलब सात के अगल बगल वही सात के आठ से बीच में रहता है। तो वो कितने रुपए लीटर जाता है जब आपकी सात साढ़े सात रुपये फैट आती है?
और फिफ्टी रुपीज़ इसका नफ़ा अलग।
फिफ्टी रुपीज़ तो आपको बफेलो का भाव अच्छा मिल रहा है तो आपकी गायों का दूध कितना हो रहा है और बफेलो का कितना हो रहा है? आप अलग अलग भरवाते होंगे तो।
अभी गायों का पर डे चार सौ लीटर होता है और अभी चालीस गाय पैंतीस से चालीस गाय भी दूध दे रही है। इसमें गाभण वगैरह सब बियाई हुई सब आ गई।
सभी मिक्स में है।
हाँ और बाकी की सब बियाई बियाने की बाकी है।
हम्म।
और हाँ ड्राई में और बफेलो में अभी बारह तेरह भैंस बियाने की बाकी है, जो अभी दूध नहीं दे रही है, गाभण है।
ड्राई में चल रही है।
और अभी ग्यारह भैंस दूध दे, दे रही है गाय ग्यारह भैंस। उनका टाइम का होता है फोर्टी फाइव से फिफ्टी लीटर।
मतलब अभी ड्राई समय चल रहा है कि काफ़ी गाभिन है और अभी ब्याने वाली है और जो दे, दूध दे रही है वो भी गाभिन है मतलब एंड समय में दूध दे रही है भाई।
हाँ हाँ गाभिन। हाँ
तो सर का तो पूरे दिन का आपका मतलब 500 लीटर तक दूध चला जाता है बफेलो का और काऊ का मिला के।
हाँ होता है गाय का।
तो दोस्तों देखिए सर का बहुत ही अच्छा मतलब फार्म है और उनकी एवरेज भी अच्छी आ रही है कि वो 40 गाय मिल्क दे रही है तो उनका 400 लीटर दूध प्लस हो जा रहा है और अभी गर्मी का समय है फिर भी बहुत ही अच्छा उनका हो रहा है सर। तो आप देख सकते हैं कि तो सर हम ये पूछेंगे कि आप गायों को आपने मतलब खुला रखा हुआ है तो गाय पूरे दिन खुली रहती है या मतलब किस तरीके से मैनेजमेंट कर करते हैं?
हाँ। ये गाय पूरे दिन ही खुली रहती है। वो यहाँ पे जो लोक लगाई हुई है ना, इसके अंदर दो बार सुबह और शाम घास सारा खाने के लिए आती है और जो खान दाना वगैरह सवेरे है, वो खाने के लिए आती है और मिल्किंग करने के लिए।
हम्म।
बाकी का पूरा दिन यह पानी की टंकी लगाई हुई है और पानी पी के इधर घूमती है और आराम करती है।
तो सिर्फ फ़ीड के लिए और दोने के लिए आप लाते हैं और पूरा दिन वैसे खुली रहती है।
हाँ।
तो सर आपने मैं देख रहा हूँ कि आपने ओपन एरिया बना रखा है सिर्फ एक ही ओपन एरिया है। तो मैं जान सकता हूँ कि ये आ, मतलब पूरी गाय अलग अलग है या सभी जो प्रेग्नेंट है दूध दे रही है वही अंदर है या सभी मिक्स है?
अभी तो सभी मिक्स में है, लेकिन अब उसका अलग अलग डिपार्टमेंट बनाया हुआ है।
हाँ हाँ।
जो यहाँ पे है, वो दो लाइन में दूध देने के लिए वाले है और पे आधी लाइन है वो दूध देती है और बाकी के सब गाभन खान दान खाने के लिए आती है।
तो जब मतलब खाने का समय आता है, चारा वगैरह दाना वगैरह, तब आप ले जाते हैं, बाकी सब मिक्स में ही रहती है।
हाँ। हाँ, मिक्स में ही रहती है।
तो सर आप क्या फीडिंग में क्या दे रहे हैं उसके बारे में हमें जानकारी दीजिए।
फीडिंग में हम पशुओं को हमारे पास एक जो वैरायटी है सुपर बुलेट घास की, वो अच्छी वैरायटी, इसकी हाइट भी 10 से 12 फीट होती है।
आप हम्म।
अगर साल में ये इसका छः से सात बार कटिंग आता है और अगर एक बार लगाई तो चार पाँच तक, चार पाँच साल तक चलती है। अगर बार बार लगाने की, खेत खेड़ने की और बियाना लाने का कोई खर्चा होता नहीं है और पशुओं को खाने में भी मीठी है और इससे बहुत फ़ायदा होता है।
तो आप हरे चारे में तो बुलेट ही खिलाते हैं पूरा दिन,
हाँ, हरे चारे में बुलेट घास खिलाते हैं और अभी सीजन उसकी कटिंग हो जाती है तो बाजरा है, मक्की है,
मतलब सीजन के हिसाब से अलग चारा भी रखते हैं और पूरा साल बुलेट तो रहता ही रहता है।
हाँ, ज्वार है, हाँ, पूरा साल बुलेट तो रहता ही है।
और
और सूखा घास चारा में हमारे पास बाजरे का कतर है, और मकाई की कुटी है और ज्वार की कुटी है, गौ का
हाँ, गऊ का जो रहता है, हाँ हाँ,
सुकेल है और चना का खारिया है, वो सब अब अब गोडाउन में दिखाएंगे। वो सब लगाया हुआ है, मतलब उसका पूरा थर लगाया हुआ है। इसके अंदर चार पांच जात का सूखा घास चारा है।
मतलब ऊपर ऊपर करके लेयर लगाए और सब मिक्स करके उसमें से खिलाते हैं।
हाँ, लेयर लगाए हुए। हाँ, जब ले आते हैं तब मिक्स ही आता है।
हाँ, तो एक एक लेयर है रखा है, इसीलिए जब आता है तो पूरा।
हाँ
तो सर आप किस तरीके से, क्योंकि आपके पास काफ़ी पशु है तो आप कोई चारा डालते हैं तो किस तरीके से, मतलब एक गाय को कितना चाहिए होता है और किस तरीके से आप खिला सकते हैं?
हाँ,
क्योंकि वो मतलब ब्रीडिंग आपने अच्छी बात है, लेकिन अगर फीड नहीं हो तो और चारा भी अगर अच्छा ना हो तो भी दूध नहीं मिल सकता, तो वो मैनेजमेंट आप किस तरीके से कर रहे हैं?
जो सामने लगाई हुई फाटक बोलते हैं, इसके अंदर गाय आने के बाद जब ये लॉक हो जाती है ना, तब हम गाय को तो पहचानते हैं कि कितना दूध देने वाली है, गाभण है या नहीं है। इस हिसाब से जब लेबर डालते हैं पूरा चारा।
तो जब आ जाती है तो उसके बाद आप मतलब डालते हैं कि वो अंदर आ गई है तो वो ये प्रेग्नेंट है या ये कितना दूध दे रही है।
हाँ हाँ हाँ, इसके हिसाब से डालते हैं
तो आप हम अगर कहें तो कोई आपके जो आपने बोला कि 20-25 लीटर एक टाइम का दूध जो मतलब पूरे दिन का दे रही है, तो उसको आप कितना हरा चारा, कितना सूखा चारा मिला के और कितना जो फीड आता है वो देते हैं?
पूरे दिन का। देखो, ये बात करते हैं तो फिर उनको पूरे दिन का पंद्रह से बीस किलो हरा घास चारा मिल जाता है और इसके बाद में दस किलो जैसा सूखा घास चारा मिल जाता है और दो टाइम फ़ीड मिलता है।
फ़ीड में आप क्या देते हैं?
फ़ीड में हम आपको गोडाउन में दिखाएँगे। हमारे पास कपास की खली है, मक्का है, बाजरा है, जुआर है, गवार चूरी है, फिर लाली है, जीराडा है, वगैरह वगैरह बारह तेरह हाँ।
सब मिक्स करके खिलाते हैं। तो सर आप जो चारा खिलाते हैं वो और फ़ीड मिला के खिलाते हैं या अलग से खानदान जो बोलते हैं वो अलग से खिलाते हैं और चारा अलग से खिलाते हैं?
खान नहीं, चारा अलग से खिलाते हैं, खान दाना अलग से खिलाते हैं।
तो चारा में सूखा चारा और हरा चारा दोनों मिक्स करके खिलाते हैं।
हाँ दोनों मिक्स होता है वो मशीन में।
तो सर एक गाय बीस लीटर दूध देती हो तो उसको फ़ीड कितना जाता है, दाना कितना जाता है पर दिन का?
दाना जो भीगा हुआ है वो शायद मैक्सिमम छः से सात किलो तक जाता है।
एक गाय को दिन का मतलब एक टाइम का या पूरे दिन का?
हाँ दिन का दिन का दिन का पूरे दिन का।
दिन का सात किलो तक जाता है। और आप ये सब आपने जो बताया वो खल वगैरह वो सब भिगा देते हैं और उसको बाद में खिलाते तो सुबह भिगो देते हैं और शाम को खिलाते हैं।
हम्म। हाँ भिगा देते हैं। शाम को खिलाते हैं, शाम का भिगाया हुआ सुबह खिलाते हैं।
ये सर कितने महीने से कितने महीने तक की है काप?
ये डेढ़ से दो साल तक की।
डेढ़ से दो साल तक की है।
हम्म।
तो अभी वो मतलब हीट में आती है वगैरह कुछ?
हाँ अब शुरुआत हो गई है।
अभी शुरुआत हो गई है।
हाँ वो गाभिन है।
वो जो रही वो सर बता रहे हैं।
हाँ वो सामने दिख रही है।
तो पूरे दिन मतलब एक साल में आप कितने काप मतलब तैयार कर लेते हैं? क्योंकि अभी आपके पास काफ़ी गाय है तो बछड़ियाँ तो
एक साल में मैक्सिमम पंद्रह से सोलह तैयार हो जाती है।
पंद्रह सोलह।
कोई मृत्यु भी हो, हो जाती है।
तो सर आप बता रहे हैं कि आपके पास सौ पशु है तो और आप ये भी बता रहे हैं कि आप पंद्रह से मतलब पंद्रह सत्रह तैयार करते हैं हर साल। तो आपके पास अभी सौ गाय हैं तो और अगले साल सत्रह पंद्रह सत्रह नई तैयार होगी। तो आप सौ गाय मेंटेन रखते हैं या सौ से ऊपर भी जाते हैं आप?
नहीं अगर कोई तैयार होती तो बेच भी देते हैं ना मार्केट में।
मतलब जो जो नई तैयार होती है वो बेचते हैं या पुरानी आपको जो पुरानी आपको जो मतलब पसंद नहीं है या कोई दूध कम देती है, कोई ज़्यादा लैक्टेशन वाली हो जाती है उसको?
पुरानी पुरानी। नहीं ऐसा तो प्रॉब्लम नहीं है लेकिन जब रखने की जगह नहीं होती है तो मार्केट में बेच देते हैं, जो अगले साल बच्चे नया तैयार हो जाते हैं।
मतलब आपने जो स्ट्रक्चर बनाया हुआ है आपका डेयरी फार्म वो सौ पशुओं तक ही है, उसके बाद अगर ज़्यादा हो जाता है तो मैनेजमेंट में थोड़ी दिक्कत आती है।
हाँ हाँ। दिक्कत आती है।
तो सर का बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेजमेंट है दोस्तों कि सौ से प्लस पशु जाने नहीं देते हैं और जाएंगे तो उनको काफ़ी दिक्कतें आएगी कि डेयरी फार्म में उन्होंने सौ पशुओं का बनाया हुआ है। तो वो तो सर आपने banasdairy आपको मतलब हर साल प्रॉफिट और जो इनाम देती है तो उसमें मैंने जाना था कि आपका मतलब क्या वो बताइए थोड़ा कि आपका कितना दूध अगले साल गया था और किस तरीके का स्टेटस है।
हाँ उन्नीस बीस में हमारा दूध फिफ्टी एट लाख रुपीस का हुआ था। उसमें हमारा पालनपुर तहसील में तीसरा नंबर आया था, थर्ड नंबर आया था। और इस साल 2020-21 में अभी पालनपुर तहसील में फ़र्स्ट नंबर आया हूँ। और इसके माध्यम से banasdairy हमको प्रोत्साहन इनाम भी देती है, ग्यारह हज़ार रुपया इनाम लाया है और सर्टी सब वगैरह दिया हुआ है।
तो सर आपका बासठ लाख का हुआ तो आपका डेयरी ने आपको कितना प्रॉफिट दिया था?
वो नफ़ा
हम्म नफ़ा जिसे हम बोलते हैं।
वो तो अभी आएगा ना फ़र्स्ट तारीख में।
अभी आएगा।
हाँ।
तो अभी हाँ अभी आने वाला है तो सर के कितना प्रतिशत तक दिया है इस बार डेयरी ने?
तेरह पॉइंट मतलब हाँ चौदह के बीच में दिया हुआ है।
मतलब तेरह चौदह के बीच में दिया हुआ है। तो सर का तेरह चौदह के बीच में तो हम उसका कैलकुलेशन लगा सकते हैं कि साठ लाख के पूरा मतलब हाँ लोकल मंडल है जहाँ पे दूध देते हैं वो।
मतलब कुल मिला के बीस बीस हो जाता है। गांव की डेयरी और दोनों। हाँ देती कौन बीस हो जाता है।
हाँ तो बहुत ही बढ़िया सर ने तो सर इतने पशु है तो आप मतलब अकेले तो संभालना मुश्किल है तो किस तरीके से आप मैनेजमेंट करते हैं?
<laughs>
क्योंकि लेबर की दिक्कत तो काफ़ी मतलब
है ना? लेबर की दिक्कत होती है, कोई आ, आते हैं चले भी जाते हैं, तो हम इसके लिए तैयारी रखते हैं खुद मेहनत करने के लिए।
हाँ तो हमारे मतलब जो डेयरी फार्मर है जो
हाँ अगर आपको ये डेयरी फार्म लगाने का है और करना है तो फिर इसके पहले आपको मेहनत और एक गोबर उठाने की पूरी पूरी शक्ति रखनी पड़ेगी, मिल्किंग सब कर, करने की, तो ही पशु फार्म हाँ रख पाएँगी।
रख पाएँगे। मतलब कोई सीधा गाय ला देगा, अगर कोई पैसे वाला होगा तो वो ला देगा और लेबर लेबर भी ला देगा तो अगर किसी दिन लेबर चला जाए तो वो दिक्कत
हाँ तो फिर दिक्कत बहुत बड़ी होती है। तो क्या है कि ये ये सब गोबर उठाने की पूरी पूरी क्षमता रखनी चाहिए, बाद में स्ट्रक्चर वगैरह सब।
मतलब सब तो सर आप क्या बताएँगे कि डेयरी फार्म करना हो अगर कोई बंदा हमारा किसान भाई देख रहे हैं उसमें से करना चाहे तो आप किस तरीके से उसको मतलब शुरुआत करने की बात कहेंगे?
हाँ हाँ। अगर ये सब बंदे को किसी कोई फार्म बनाना चाहते हैं तो पहले से एक एक करके पशु खरीदना चाहिए। एक दो पाँच, एक दो पाँच, मतलब पूरे पंद्रह बीस ऐसे पशु नहीं खरीदने चाहिए, ठीक है। और खुद को मेहनत करनी पहले तैयारी रखनी चाहिए बाद में।
शुरुआत में मतलब कम से शुरू करें और खुद पहले से ही लेबर पे निर्भर ना रह जाए,
हाँ, आत्मनिर्भर होना चाहिए,
आत्मनिर्भर।
जो हमारा मोदी साहब का सूत्र है।
तो ये थी हमारी लो डेयरी फार्म पे वीडियो। सर आपका धन्यवाद, हमें हम, हमको आपने टाइम दिया।
Thank you.